अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब की family, welcome back to my channel. आज Lazeez Pakwaaan में बन रहा है बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही आसान तरीके के साथ मज़ेदार सा paneer. आज हम यहाँ पर kadai paneer बनाकर तैयार करेंगे बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ और बहुत ही आसान तरीके के साथ। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमने ले ली हैवी बॉटम यहाँ पर पैन, उसमें शामिल कर दिया सरसों का तेल हाफ कप, उसे अच्छे से गर्म करा। उसके बाद इसमें शामिल कर लिए दो तेज़ पत्ता, एक बड़ी इलायची, एक छोटी इलायची और यहाँ पर छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा लिया था मैंने, उसे शामिल कर कर हल्का सा क्रैकल कर लेंगे। इसे क्रैकल करने के बाद यहाँ पर दो बड़े साइज़ की प्याज को मैंने चॉप कर लिया था, इस तरह से इसमें शामिल कर लेंगे और प्याज को यहाँ पर अच्छे से फ्राई करेंगे। एक बार इस रेसिपी के साथ paneer ज़रूर ट्राई करें, इंशाल्लाह आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। यहाँ पर मैंने प्याज ऐड कर दी और प्याज को यहाँ पर हम हल्का सा ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे, ज़्यादा डार्क कलर नहीं देंगे। बस यहाँ पर भी मैंने शामिल कर दिया वन टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट, इसे डालकर भी अच्छे से भून लेंगे। एक बड़े साइज़ के टमाटर को चॉप करके ऐड करा है और आप चाहें तो टमाटर की प्यूरी बनाकर भी शामिल कर सकते हैं। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और टमाटर को सॉफ्ट होने तक यहाँ पर अच्छे से कुक करेंगे। तो टमाटर को यहाँ पर अच्छे से सॉफ्ट करने के लिए, ताकि जल्दी से सॉफ्ट हो जाए, इसमें शामिल कर दिया मैंने नमक हाफ टी स्पून। और जब आप इसमें मसाले ऐड करेंगे तो नमक का ध्यान रखें क्योंकि पहले भी ऐड कर चुके हैं। अब इसमें जाएगा यहाँ पर टू टीस्पून भरकर धनिया का पाउडर, वन टीस्पून कुटी लाल मिर्च, हाफ टी स्पून यहाँ पर मैंने कश्मीरी मिर्च का इस्तेमाल करा, इससे कलर अच्छा आएगा। और साथ में इसमें जाएगा क्वार्टर टी स्पून हल्दी का पाउडर। सारी चीज़ों को डालकर मसालों को इतने अच्छे से भूनेंगे कि इसका ऑयल अच्छे से सेपरेट हो जाए। और जैसे मैं हमेशा कहती हूँ, जितनी अच्छी आप मसाले की भुनाई करेंगे उतना ही ज़बरदस्त आपका ये जो भी आप बना रहे हैं, सब्ज़ी बना रहे हैं या ग्रेवी बना रहे हैं, वो अच्छे से बनकर तैयार होगी। तो यहाँ पर मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से भून लिया था। अब इसमें जाएगा दही, टू टेबल स्पून भरकर मैंने दही का इस्तेमाल किया है। इसे बहुत अच्छे से फेंट कर ऐड करें, डालकर इसे अच्छे से भून लेंगे। अब यहाँ पर दही अपना पानी रिलीज़ करेगी, तो इसे जब तक भूनेंगे जब तक दही का पानी खुश्क ना हो जाए और ये हमारा दानेदार सा यहाँ पर मसाला बनकर तैयार हो जाए। अब मसाला अच्छे से भून गया, एंड में इसमें जाएगा यहाँ पर हाफ टी स्पून गरम मसाले का पाउडर और यहाँ पर थोड़ी सी मैंने कसूरी मेथी को हाथों से क्रश कर इस तरह से ऐड कर दिया है। सारी चीज़ों को डालकर बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये paneer की रेसिपी मैं आप लोगों के साथ वो शेयर कर रही हूँ जो एकदम झटपट से बनकर तैयार होती है, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। मसाला मज़ेदार सा हमारा भुनकर तैयार हो गया है। अब इसमें मैंने ली थी एक मीडियम साइज़ की शिमला मिर्च, जिसके बीज निकाल कर अच्छे से इस तरह से मैंने लंबाई में इसे कट कर लिया था। सारी चीज़ों को डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और यहाँ पर शिमला मिर्च डालकर इसकी बहुत अच्छे से भुनाई करेंगे एक से दो मिनट के लिए। अब यहाँ पर ग्रेवी के हिसाब से पानी शामिल कर लेंगे। आधे गिलास पानी का इस्तेमाल करा है और पानी डालकर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और पानी में अच्छे से बॉईल आने देंगे। इस स्टेज पे मैंने यहाँ पर दो से तीन हरी मिर्ची भी ऐड करी हैं। अगर आप मिर्चें कम खाते हैं तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो इसे डालकर भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जैसे ही हमारा मसाले में अच्छे से इस तरह से बॉयल से आने लगेगा, फिर हम इसमें शामिल कर लेंगे paneer. तो पानी मुझे कम लग रहा था, थोड़ा सा पानी मैंने और ऐड कर दिया था और जब इसमें अच्छे से बॉयल आ गया तो यहाँ पर मैंने paneer को शामिल करा था। इस तरह से लंबाई में पीसीस को कट कर लिया था और इसमें ऐड कर देंगे। इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस तरह से आप मिक्स करेंगे paneer जो है वो आपका बिल्कुल भी टूटे नहीं।
तो मैंने यहाँ पर इसे अच्छे से मिक्स कर लिया था और बस इसे मिक्स करने के बाद हम इसे दो से तीन मिनट के लिए हल्की आंच पर ढक कर रख देंगे और हमारा मज़ेदार सा Kadai paneer बनकर तैयार है। इतना tasty, इतना लाजवाब बनकर तैयार हुआ था। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। आप इसे रोटी के साथ, पूरी के साथ, चावल के साथ सर्व करेंगे तो इंशाल्लाह सब लोगों को बहुत पसंद आएगा। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, फैमिली फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। अल्लाह।